Hello friends, welcome to Sunbik classes. Eduteria का नया बुक आ गया है। बहुत सारे छात्रों का अनुरोध था कि eduteria को सामान्य अध्ययन का कोई बुक निकालना चाहिए, तो आ गया है 5000 प्लस बहुविकल्पिक प्रश्न का, जिसमें 100 प्रैक्टिस सेट दिया हुआ है। काफ़ी अच्छे प्रश्नों का संग्रह है। ये सारे प्रश्न एनसीईआरटी पर आधारित है। हम आपके लेकर आएंगे सारे प्रैक्टिस सेट। एक वीडियो में 2 सेट होगा जिसमें 100 महत्वपूर्ण प्रश्न होगा। आइए शुरू करते हैं पहले प्रैक्टिस सेट नंबर 1 से। इसके पहले प्रश्न है कि भारत के साथ व्यापार करने का चार्टर महारानी एलिजाबेथ द्वारा कब दिया गया था? भारत के साथ व्यापार करने का चार्टर महारानी एलिजाबेथ द्वारा कब दिया गया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 31 दिसंबर 1600 ईस्वी को। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के प्रारंभ में ही उग्र राष्ट्रवादियों का भी वर्ग था, निम्न में से कौन नहीं शामिल है? और इसका सही आंसर हो जाएगा option C, Govind Ranade. Next प्रश्न है कि 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौता हुआ, उसके कौन से परिणाम बाद में घातक सिद्ध हुए? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कांग्रेस द्वारा मुसलमानों के प्रति संतुष्टिकरण की नीति का आरंभ हो गया। नेक्स्ट है, व्यक्तिगत सत्याग्रह किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ? जो व्यक्तिगत सत्याग्रह हुआ किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड लिनलिथगो के काल में। अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्ववर्ती संस्थाओं में सबसे पहली और प्रमुख संस्था थी कौन थी? और इसका आंसर हो जाएगा option C, British India Association. अगला है, साइमन कमीशन की सिफारिशों के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? साइमन कमीशन की सिफारिशों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसने केंद्र में द्विसदन विधायिका के उन्मूलन का सुझाव दिया। अगला है, Dada Bhai Naoroji British House of Commons के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय थे, उन्होंने किस पार्टी के टिकट पर चुनाव जीता था? दादा भाई नौरोजी जो ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए चुने गए थे, वो किस पार्टी के टिकट पर चुनाव जीते थे? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लिबरल पार्टी के। अगला है, भारत पर हूणों का प्रथम आक्रमण किस शासक के समय हुआ? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, स्कंदगुप्त के समय हुआ था भारत पर हूणों का प्रथम आक्रमण। अगला है, ऐहोल अभिलेख किस शासक से संबंधित है? जो ऐहोल अभिलेख है किस शासक से संबंधित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पुलकेशिन द्वितीय से। नेक्स्ट है, सत्यमेव जयते किस उपनिषद में संग्रहित है? जो सत्यमेव जयते है वो किस उपनिषद में संग्रहित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मुंडकोपनिषद में। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं कि महात्मा महावस्तु महात्मा बुद्ध का जीवन वृत्तांत है, इसका संबंध किस शाखा से है? महावस्तु महात्मा बुद्ध का जीवन वृत्तांत है, इसका संबंध किस शाखा से है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, महायान।
अकबर द्वारा बनाए गए उपासना भवन का क्या नाम था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इबादत खाना। नेक्स्ट है, सुप्रसिद्ध संगीतकार तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अकबर के काल में। तानसेन और बैजू बावरा अकबर के काल में सुविख्यात थे। अगला प्रश्न है, न्यू कैसल पोर्ट जो दुनिया का सबसे बड़ा कोयला निर्यात बंदरगाह है, यह किस देश में स्थित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑस्ट्रेलिया देश में। नेक्स्ट देखते हैं कि देशांतर रेखाओं के संबंध में कौन सही है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, देशांतर के मध्य सर्वाधिक दूरी विषुवत रेखा पर होती है। देशांतर का जो मध्य सर्वाधिक दूरी होता है वो विषुवत रेखा पर होती है। अगला प्रश्न चलिए देखते हैं कि उत्तर से शुरू कर दक्षिण की ओर नीचे दी गई पहाड़ियों का सही अनुक्रम कौन सा है? उत्तर से शुरू कर दक्षिण की ओर जाना है और पहाड़ियों को सही अनुक्रम बताना है। और इसका आंसर हो जाए ऑप्शन सी, नल्लामैली पहाड़ियाँ, जवादी पहाड़ियाँ, नीलगिरी पहाड़ियाँ और अन्ना लई पहाड़ियाँ। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सी नदी अपने मार्ग बदलने के लिए प्रख्यात है? सबसे ज़्यादा मार्ग कौन सी नदी बदलती है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कोसी नदी। कोसी नदी को बिहार का शोक भी कहते हैं। अगला प्रश्न है कि किस मृदा प्रारूप में लोहे के अतिरिक्त मात्रा होने के कारण अनुर्वरक हो जाती है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लेटेराइट। अगला है, प्रकाश के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? और इसका सही आंसर हो जाए उपरोक्त में से सभी। यह एक विद्युत चुंबकीय तरंग है, यह एक कण प्रकृति है, यह ऊर्जा का एक रूप है। सभी इसके आंसर सही है। नेक्स्ट है, बायोगैस संयंत्र में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया होती है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, किण्वन प्रक्रिया होती है बायोगैस संयंत्र में। अगला है, एक वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर आने पर परमाणु के आकार क्या होता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बढ़ता है। अगला है, वायुमंडल में प्रकाश की विसरण के कारण क्या है? वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण क्या है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, धूलकण। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं कि किसी भी यौगिकों का ऑक्सीकरण संख्या क्या होता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जीरो। किसी भी यौगिकों का ऑक्सीकरण संख्या जीरो होता है। अगला है, सर्प विषरोधी सुई किस तत्व का एक यौगिक है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, स्वर्ण यौगिक। नेक्स्ट है, दाब का विमीय सूत्र क्या होता है? और इसका आंसर हो जाएगा option B, M L minus one T minus two. दाब का डायमेंशनल फार्मूला होता है M L minus one T minus two.
नेक्स्ट है, जैव शैल क्या है? जैव शैल क्या है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कोयला। अगला है, याददाश्त का संबंध मस्तिष्क के निम्न में से किस भाग से है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सेरेब्रम से। याददाश्त का जो संबंध है मस्तिष्क के सेरेब्रम से है। अगला है, एक जीवाश्म पक्षी का नाम बताइए जो एक पक्षी की तरह दिखता है लेकिन सरीसृप के जैसी अन्य विशेषताएं होती है। और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आर्क्योप्टेरिक्स। वैसा पक्षी जो पक्षी की तरह दिखता है लेकिन सरीसृप जैसी विशेषताएं होता है, इसका आंसर हो जाएगा आर्क्योप्टेरिक्स। अगला है, मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ऑक्सीजन O2। अगला है, परिपथ में किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी वोल्टमीटर। नेक्स्ट है, आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भारत का राष्ट्रपति। अगला है, प्राक्कलन समिति सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? प्राक्कलन समिति के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एक वर्षों का। निम्नलिखित में से किसके अनुमोदन से भारत की संचित निधि से पैसा निकाला जाता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी भारत की संसद के अनुमोदन पे। अगला है, भारतीय संविधान में विधि के समक्ष समता किस देश के संविधान से लिया गया है? और इसका आंसर हो जाए ऑप्शन डी ब्रिटेन के संविधान से। संविधान संशोधन प्रक्रिया संविधान के किस भाग में उल्लेख किया गया है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी भाग ट्वेंटी में। अगला है, सूची वन और सूची टू का सही मिलान करना है और इसका जो आंसर हो जाएगा उसका बी हो जाएगा कि भाषाओं का उल्लेख आठवीं अनुसूची में है, दल बदल निरोध अधिनियम जो है वो दसवीं अनुसूची में है, तिहत्तरवां संविधान जो संशोधन है वो है ग्यारहवीं अनुसूची में, और भूमि सुधार एवं अधिग्रहण संबंधी अधिनियम है वो नौवीं में है। ग्यारहवीं जो है वो पंचायती राज से संबंधित है। नेक्स्ट है, अठारह सौ तिरासी के चार्टर अधिनियम के अंतर्गत प्रथम विधि आयोग का गठन किसके अध्यक्षता में किया गया? अठारह सौ तिरासी के चार्टर अधिनियम के प्रथम विधि आयोग का गठन किसके अध्यक्षता में किया गया? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लॉर्ड मैकाले के समय। निम्न में से कौन सी औषधि या क्रांति प्याज और झींगा उत्पादन से संबंधित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गुलाब क्रांति। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन दो संस्थानों को ब्रेटन वुड्स जुड़वा के नाम से जाना जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आईएमएफ और विश्व बैंक।
नेक्स्ट है, किस वर्ष भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था। अगला है, हिंदू राष्ट्र का विचार मूलतः किसका है? और इसका आंसर हो जाएगा option A, B D Savarkar का। नेक्स्ट देखते हैं, भारत में आयकर है क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रत्यक्ष और प्रगतिशील। नेक्स्ट है, कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, आंध्र प्रदेश का। कच्चे पूड़ी लोग अंधे लोग खाते हैं, तो कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो आंध्र प्रदेश का। अगला है, हिमानी उत्तम पर्व का संबंध किस खेल से है? हिमानी उत्तम पर्व का संबंध किस खेल से है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मलखम का। नेक्स्ट है, निफक आंदोलन के प्रणेता थे कौन थे? इसका आंसर हो जाएगा दादू दयाल। अगला है, द्रकमा सिक्का किसने चलाया था? जो द्रकमा सिक्का किसने चलाया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ग्रीक वासियों ने। बाढ़ के दौरान हर वर्ष नए एलुवियम का जमाव जो मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं खादर। नेक्स्ट है, वह समुद्री सीमा जहां तापमान तेजी से कम होता है, वह समुद्री सीमा जहां तापमान तेजी से कम होता है क्या कहलाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, थर्मोक्लाइन। अगला है, बेसल मापदंड संबंधित है, किससे संबंधित है? तो बैंकिंग क्षेत्र से। जो बेसल मापदंड है वो बैंकिंग क्षेत्र से संबंधित है। अगला है, इंग्लिश में पहली बार औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग किसने किया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अर्नाल्ड टॉयनबी ने पहली बार औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग किया था। अब नेक्स्ट देखते हैं practice set number two. Practice set number two के पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन मूल अधिकार केवल भारतीय नागरिकों के प्राप्त है? और इसका सही आंसर हो जाएगा डी, उपयुक्त में से सभी। अनुच्छेद पंद्रह में प्रदत्त मूल अधिकार, अनुच्छेद सोलह और अनुच्छेद उन्नीस। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल चार वर्ष का होता है। राज्यसभा सदस्य के लिए कम से कम पैंतीस वर्ष का आयु होना आवश्यक है। राज्यसभा स्थायी सदन है, लेकिन इसके एक चौथाई सदस्य प्रति दूसरे वक्त पद मुक्त हो जाते हैं। तो कौन सा कथन गलत है ये पूछ रहा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से सभी। नेक्स्ट है, धन विधेयक को राज्यसभा अधिकतम कितने दिनों तक रोक सकती है? जो धन विधेयक है उसे राज्यसभा अधिकतम कितने दिनों तक रोक सकती है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, चौदह दिनों तक। अगला है, कोई व्यक्ति उच्च न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने का पात्र होगा जब वह क्या होगा? तो भारत राज्य क्षेत्र में कम से कम दस वर्षों तक न्यायिक पद धारण किया हो या लगातार दस वर्ष तक उच्च न्यायालय या न्यायालय में अधिवक्ता रहा हो, उसकी आयु कम से कम पैंतीस वर्ष का हो। और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, केवल एक। नेक्स्ट है, वित्तीय आपात उद्घोषणा का अनुमोदन करने वाले संकल्प सदन के दोनों सदनों द्वारा कितने माह के भीतर होना चाहिए? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दो माह तक। अगला है, भारत में पहली बार केंद्र सरकार के विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव कब लाया गया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ तिरसठ में। अगला है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के प्रावधान के लिए किस अनुच्छेद में उपबंध किया गया है? राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के प्रवर्तन के लिए किस अनुच्छेद में उपबंध किया गया है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अनुच्छेद सैंतीस में। चेलैया समिति का गठन किस वर्ष किया गया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ इक्यानवे में। अगला है, निम्न में से किस क्रांति का संबंध कोको उत्पादन, चमड़ा उत्पादन से है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए भूरी क्रांति से। एक धन जो आसानी से विदेश से आता है लेकिन आसानी से चला जाता है, इसे इस प्रकार से जाना जाता है, क्या जाना जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हॉट मनी। अगला है, गन्ने का उचित और पारिश्रमिक मूल्य एफआरपी अनुमोदित करता है, क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आर्थिक मामलों पर कैबिनेट समिति। नेक्स्ट है, असहयोग आंदोलन में कौन सा कार्यक्रम शामिल नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सरकारी वाहनों से यात्रा करने पर पाबंदी, जबकि सरकारी पदों पर त्यागना, विदेशी माल का बहिष्कार, अदालतों का वकीलों द्वारा बहिष्कार, ये सब असहयोग आंदोलन के कार्यक्रम में शामिल था। अगला है, दांडी मार्च की समाप्ति किस तिथि को हुई थी? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 6 अप्रैल 1930 को। नेक्स्ट है, गांधी जी के जीवन काल में घटी निम्न घटनाओं का कालक्रम सही नहीं है, कौन सा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी भारत छोड़ो आंदोलन 23 मार्च 1942। नहीं, ये 9 अगस्त 1942 को शुरू हुआ था भारत छोड़ो आंदोलन, जबकि पूना समझौता 24 सितंबर 1932 में हुआ है। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर 1931 में और चौरा चौरी घटना 5 फरवरी 1922 में हुआ है। नेक्स्ट है, आज़ाद हिंद फौज के साथ सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार का गठन कब किया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 21 अक्टूबर 1943 को। 21 अक्टूबर 1943 को अस्थायी सरकार का गठन किए थे सिंगापुर में सुभाष चंद्र बोस ने। नेक्स्ट है कि सती प्रथा का उन्मूलन किया गया था कब, किस अधिनियम के तहत? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अठारह सौ उनतीस में नियम 17 के द्वारा। नेक्स्ट है, बहाबियों के विद्रोह को कुचलने का श्रेय किस गवर्नर जनरल को जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लॉर्ड एल्गिन प्रथम को। बहाबियों के विद्रोह को कुचलने का श्रेय लॉर्ड एल्गिन प्रथम को जाता है। नेक्स्ट है, त्रिपक्षीय संघर्ष में निम्न में से कौन राजवंश शामिल नहीं था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पल्लव। पाल, राष्ट्रकूट और प्रतिहार के साथ हुआ था यह संघर्ष त्रिपक्षीय।
अगला है, सिंधु घाटी सभ्यता के अंतर्गत शवों को दफनाने के अवशेष मिले हैं, इसमें शवों के सिर किस दिशा में रखे मिले हैं? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उत्तर दिशा में। किस बौद्ध संगीति में बौद्ध धर्म का दो संप्रदायों में विभाजन हो गया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चतुर्थ बौद्ध संगीति में। अगला है, महावीर स्वामी को किस नदी के तट पर कैबल्य की प्राप्ति हुई थी? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रिजु पालिका नदी के तट पे। अगला है, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक निम्न में से कौन है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मखली पुत्र आजीवक संप्रदाय के संस्थापक है। नेक्स्ट प्रश्न है, किस मुगल शासक के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्णिम काल कहा जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, शाहजहां को। नेक्स्ट है, मुगल काल में मुहतसिब कौन था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, आचरण अधिकारी। नेक्स्ट है, दीवाने अर्ज किस भाग से संबंधित था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सैन्य विभाग से, दीवाने अर्ज। बसावन व दसवंत किस शासक के दरबारी चित्रकार थे? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अकबर के। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कुडनकुलम कर्नाटक में नहीं, कुडनकुलम तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट है, अड़तीसवीं समांतर रेखा किन दो देशों के मध्य स्थित है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उत्तरी कोरिया एवं दक्षिणी कोरिया के बीच अड़तीसवीं समानांतर रेखा स्थित है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक अच्छे ईंधन का गुण नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जलने पर ज़्यादा अपशिष्ट व हानिकारक गैसों का उत्सर्जन होना चाहिए। सूची वन और सूची सेकंड में सुमेलित करें और इसका सही आंसर हो जाएगा option A, vitamin B seven बालों का झड़ना, विटामिन बी ट्वेल्व प्रनाशी अरक्ता होना, विटामिन ई बांझपन उत्पन्न होना और विटामिन के रक्त के थक्का जमने में मदद करना। अगला प्रश्न है कि तारों के मध्य दूरी ज्ञात करने की इकाई क्या है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गैलेक्टिक इकाई। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग पुरुषों की तुलना में महिलाओं में बहुत कम होता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वर्णांधता। निम्नलिखित में से कौन सा रोग पुरुषों की तुलना में महिलाओं में बहुत कम होता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, हीमोग्लोबिन लाल रक्त कोशिकाओं के अंदर का एक प्रोटीन है और यह निम्न में से किसका वहन करता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑक्सीजन का। अगला है, किसी पदार्थ को एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बिना तापमान में बदलाव के परिवर्तन होने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा क्या कहलाती है? और इसका आंसर हो जाएगा गुप्त ऊष्मा। निम्नलिखित कोशिका अंगों में से किस में न्यूक्लियर अम्ल नहीं पाया जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जीव द्रव्य में।
अगला है, निम्न में से कौन सा विटामिन ए का अच्छा सोर्स नहीं है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जंतुओं के यकृत एवं गुर्दे। नेक्स्ट है, सूची वन और सूची टू को मिलान करना है और इसमें यह देखना है कि कौन सा सही है। तो प्रतिरोध जो होता है वो उसका मात्रक ओम होता है, विद्युत प्रवाह का मात्रक एम्पियर होता है, बल का मात्रक जो होता है वो क्या होता है, न्यूटन होता है, और पावर का जो मात्रक होता है वो वाट होता है, इसलिए ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट है, धातुओं में सबसे कम घनत्व वाला तत्व कौन सा है? और इसका आंसर हो जाए ऑप्शन बी लिथियम। नेक्स्ट है, प्राकृतिक रबर के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है? और इसका आंसर हो जाएगा यह एक प्राकृतिक बहुलक है और इसमें लोचदार गुण होते हैं। अगला है, किसी तत्व का रासायनिक गुण निम्न में से कौन तय करता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉन की संख्या रासायनिक गुण तय करता है। अगला है, देवप्रयाग किन नदियों के संगम पर स्थित है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए भागीरथी और अलकनंदा के संगम पर देवप्रयाग स्थित है। निम्नलिखित में से किस राज्य से कर्क रेखा बीचों बीच गुजरती है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मध्य प्रदेश से। अगला है, निम्नलिखित में कहाँ सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में। अगला है, निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रोहिल्ला राष्ट्रीय उद्यान जो गुजरात सही नहीं है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है, सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान उड़ीसा में है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन शीत महासागरीय जलधारा नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अगुलहास शीत महासागरीय जलधारा नहीं है। निम्नलिखित में से किस नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कावेरी को, जबकि बूढ़ी गंगा कहा जाता है गोदावरी को। अगला है, प्रशांत महासागर क्षेत्र में रिंग ऑफ फायर किस लिए जाना जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भूकंप और ज्वालामुखी के लिए जाना जाता है रिंग ऑफ फायर, जो प्रशांत महासागर में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा डी गिब्सन अफ्रीका में, तकला मकान चीन में है, थार भारत में है, अटाकामा चिली में है, जबकि गिब्सन अफ्रीका में नहीं है, ये गलत है। नेक्स्ट है, प्रतिरोधात्मक या घर्षणात्मक बेरोजगारी क्या है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी व्यवसाय रोजगार परिवर्तन की प्रक्रिया के दौरान श्रमिक या व्यक्ति का कुछ समय के लिए बेरोजगार होना प्रतिरोधात्मक या घर्षणात्मक बेरोजगारी है।
नेक्स्ट है, न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी के बारे में निम्नलिखितों पर विचार करें। और इसका सही आंसर हो जाएगा कि न्यूनतम समर्थन मूल्य आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति द्वारा प्रस्तावित की जाती है, यह सही है। न्यूनतम समर्थन मूल्य कृषि लागत एवं मूल्य आयोग द्वारा अनुमोदित की जाती है, यह भी सही है। यानी इसका सही आंसर ऑप्शन सी एक और दो। ये था eduteria के पाँच हज़ार प्लस वाले सामान्य ज्ञान बुक से दो practice set, practice set number one and two. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। इसी तरह सारा प्रैक्टिस सेट एक एक कर हम लेते आएंगे, एक वीडियो में दो प्रैक्टिस सेट रहेगा। धन्यवाद।